हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ मेरे घर का entrance garden शेयर करने वाली हूँ, जिसमें अधिकांशतः सभी indoor plants हैं। मैं उनको कैसे मेंटेन रखती हूँ, वही सब आपके साथ शेयर करूँगी। जैसे ही हम गेट से एंटर करते हैं तो सबसे पहले हमने एक फर्न का प्लांट रखा है। उसके बाद है स्नेक प्लांट। सभी प्लांट की मेरे पास दो दो तीन तीन वेराइटी हैं या उनसे ज़्यादा भी हैं। इसके बाद ग्रीन फाइकस प्लांट रखा हुआ है। इसका हम बोनसाई भी बना सकते हैं और कटिंग से ग्रो भी कर सकते हैं। काफ़ी इजी टू मेंटेन है। इसके बाद वापस से स्नेक प्लांट है, जिसमें येलो बॉर्डर है साइड में। इसके बाद नेक्स्ट है रियो प्लांट। ये वेरीगेटेड वेराइटी रियो प्लांट है, पर इसके कुछ पत्तियों का वेरीगेशन ख़त्म हो गया है अभी। इनको मैं प्रोपोगेट करके वापस से बनाऊंगी। इसके बाद दो प्लांट फाइलोडेंड्रोन के हैं। इसकी भी काफ़ी वेराइटी मेरे पास है, जो अलग अलग तरह के हैं सभी। इसके बाद नेक्स्ट है सॉन्ग ऑफ इंडिया। ये भी एक ड्रेसिना की वेराइटी है। इसके आगे चलते हैं तो सिंगोनियम का प्लांट है। अभी तक आपने जितने भी प्लांट देखे हैं सभी को कटिंग से ग्रो किया जा सकता है। इसके बाद कॉर्नर पर मैंने एक स्टैंड रखा है, जिसमें मैंने कुछ ऐसे प्लांट रखे गए हैं जिनकी लीफ अलग कलर की है, जिसमें सबसे पहले है रेड कलर का एग्लोनिमा। उसके बाद बिगोनिया। बिगोनिया को मेंटेन रखने के लिए हमेशा उसकी मिट्टी को गीला होना चाहिए। इसके बाद एग्लोनिमा की दूसरी वेराइटी है जिसको स्नो वाइट बोलते हैं, जो वाइट और ग्रीन कलर में होती है। इन सभी प्लांट को लीफ से भी प्रोपोगेट किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट है फॉक्सटेल फर्न। इसके बाद एक सकलेंट्स है जिसकी पत्तियां अपने आप ही गमले में गिर गई हैं और ग्रो हो गई हैं। सकलेंट्स जिस भी गमले में लगा हो उसकी मिट्टी को ड्राई होना चाहिए और मिट्टी एकदम सॉफ्ट होनी चाहिए। इसके बाद ये स्नेक प्लांट की एक दूसरी वैरायटी है जिसमें ब्रॉड लीफ है उसकी। इसके बाद वापस से सिंगोनियम है। इसके बाद ग्रीन फाइकस प्लांट की एक वेरीगेटेड वैरायटी है जो काफ़ी खूबसूरत है देखने में, जिसको कटिंग से ग्रो किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट है फाइलोडेंड्रॉन का एक खूबसूरत पौधा जिसकी लीफ काफ़ी बड़ी और शाइनी है और गोल्डन कलर की है। इसमें अभी फूल भी आने शुरू हो गए थे। काफ़ी अच्छी ग्रोथ है इस प्लांट की। इसको मैंने मेरे घर के दरवाजे के जस्ट बगल में रखा हुआ है। ये जितने भी प्लांट हैं इनको मैंने थोड़ा कलर के हिसाब से ऐसा जमाया है कि वो देखने में खूबसूरत लगते हैं। और मुझे गमले हमेशा रेड कलर के या फिर वाइट कलर में ही पसंद है। मैं सभी प्लांट की बीच बीच में जगह बदलती रहती हूँ।
इसके बाद दरवाजे के जब दूसरे साइड में हम आते हैं तो कुछ प्लांट रखे हुए हैं, जिसमें सबसे पहले पीस लिली, इसको ऐसी जगह पर रखा है जहाँ इनडायरेक्ट सनलाइट आती है। अभी उसमें फूल भी आने लग गए हैं। इसके बाद है मनी प्लांट की कुछ वैरायटी। इन सभी मनी प्लांट को मैंने ऐसी जगह पर रखा है जहाँ पर इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट आती है, इसीलिए इनकी पत्तियों का कलर काफ़ी खूबसूरत है और मैं इनकी मिट्टी को हमेशा गीला रखती हूँ। इसके बाद मेरे घर का एक रैक है जिसके ऊपर मैंने सिर्फ अभी एक प्लांट रखा है, जिसमें मैं कुछ छोटे प्लांट चेंज करती रहती हूँ। इसके बाद जीजी प्लांट। इसके बाद मैंने पाम के प्लांट लगाए हैं जो एक क्यारी में लगे हैं, वो अभी इतने बड़े हो गए हैं कि जो हमारा शेड है उसको छूने लग गए हैं वो। इसके बाद अपराजिता का प्लांट है जिसको मैंने ऐसी जगह पर रखा है जहाँ धूप आती है। इसके बाद एक क्रोटन का बड़ा प्लांट है जो मेरे घर के बाहर लगा हुआ है। इसके बाद मेरे गार्डन का ये दूसरा पार्ट है जहाँ पर लिविंग रूम का दरवाज़ा है, उसके साइड में मैंने ये गमले रखे हुए हैं। इनमें अधिकांशतः क्रोटन प्लांट रखे हैं और सभी शेड में हैं, जिससे इनकी पत्तियों का कलर मेंटेन होता है। मेरे पास लगभग फोर्टीन वेराइटी के क्रोटन के प्लांट हैं जो सभी अलग-अलग कलर में हैं और काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। रूम के बाहर की दीवार में मैंने दो लेयर में गमलों को जमाया है, जिसमें सभी क्रोटन के प्लांट हैं और भी प्लांट इनमें शामिल हैं। सबसे पहले एक ड्रेसिना की वैरायटी रखी हुई है, इसके बाद दो तीन क्रोटन के प्लांट हैं, उसके बाद वापस से एक ड्रेसिना की वैरायटी रखी है। मैंने प्लांट को साइज़ के हिसाब से जमाया है इधर, और बीच में एक बड़ा पाम का प्लांट है। इन सभी प्लांट को मैंने इस तरीके से जमाया है कि हमारे रूम की खिड़की से भी ये प्लांट दिखते हैं। इस तरफ जितने भी प्लांट हैं सभी क्रोटन के प्लांट हैं और उनकी अलग-अलग वैरायटीज़ हैं। इनको मेंटेन रखने के लिए मैं पाँच छः महीने में एक बार इनको खाद देती हूँ, कभी-कभी पेस्टिसाइड इनमें डालती हूँ और इनकी बीच-बीच में कटिंग करती हूँ और पानी का ख्याल रखती हूँ। मिट्टी सूख जाने के बाद ही मैं इन प्लांट को पानी देती हूँ और जब भी ये प्लांट थोड़े गंदे हो जाते हैं या धूल ज़्यादा आ जाती है तो मैं पाइप से सभी प्लांट की पत्तियों को भी वॉश कर देती हूँ। ये सभी प्लांट ऐसी जगह रखे हैं जहाँ पर शाम की थोड़ी देर की धूप आती है। इसके बाद एक क्यारी है जहाँ मैंने कुछ गेंदे के प्लांट लगाए हैं। इसके बाद गोल्डन साइप्रस के दो प्लांट हैं जो गमले में हैं और बाउंड्री के बाहर एक नागचंपा का प्लांट है। अभी मेरी बालकनी और टेरेस पर भी कुछ प्लांट हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आपको मेरा entrance garden पसंद आया हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching.